हेलो दोस्तो हिंद स्टेडी पॉइंट्स पर आपका स्वागत है आज MS Word की एक Advanced Class के साथ फिर से हाजर हूँ आपके सामने देखिए दोस्तो आप लोगों ने MS Word में पॉइंट्स लगा कर लिखना जरूर सीखा होगा और आपने इसका यूज भी जरूर किया होगा मैं उमीद करता हूँ ये सब चीजें आपको आती होंगी लेकिन आप चाहते हैं कि आपने देखा यहां पर इस टाइप के पॉइंट्स आपने जरूर लगाए होंगे जैसे यहां पर यहां ये हम लोग कैसे लगाते हैं अगर आपको नहीं आता है तब आप भी सीख लीजिए आप चाहते हैं कि आउटमेटिक पॉइंट्स आए तो आप यहां पर देखिए आउटमेटिक पॉइंट्स आ रहे हैं हमारे अब ये पॉइंट्स आउटमेटिक कैसे आते हैं आपको लिखना है और होम पर क्लिक करना है और यहां पर बुलेट्स के आप्सन को इनैवल करना है देखिए दोस्तो इनैवल हो गए हैं अब यहाँ पर आप देख रहे हैं इस टाइप के पॉइंट्स वगरा आपने जरूर लगाए होंगे इस टाइप के पॉइंट्स वगरा जरूर लगाए होंगे लेकिन आपने यहाँ पर smiley का use नहीं किया होगा और नहीं आपने यहाँ पर star लगाया होगा और नहीं आप अपने पसंद के यहाँ पर bullets और points लगा पाते हैं तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने पसंदी दा bullets का और अपने points का कैसे use करें तो बने रहे इस video में अब आप चलते हैं वीडियो की तरफ देखिए दोस्तो यहाँ पर हमने smiley का use कर रखा है तो यह smiley यहाँ पर हमने कैसे add की है symbols के साथ तो दोस्तो अब आपको हम लिए चलते हैं इसके class की तरफ तो यहाँ पर आप जैसे ही इस point पर click करेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा define new bullets इस पर click करना है आपको और यहाँ पर आपको symbols पर click करना होगा अब आप जैसे ही symbol पर click करेंगे तब आपके सामने इतने सारे symbols आ जाएंगे यहाँ पर आपको यह बात ध्यान रखना है यहाँ पर bindings का option आपको enable रखना होगा bindings जैसे enable रखेंगे तब आपके सामने यहाँ पर नए नए तरीके के icons आ जाएंगे तो for example हम यहाँ पर लेते हैं एक अच्छा सा मोटा सा point और यहाँ पर हमने add कर दिया और यहाँ पर कर दिया add देखिए दोस्तों यहाँ पर एक normal point में और इस वाले point में कितना अंतर है जो आप लोग लगाते हैं वो normal थोड़ा सा पतला और small bullet होता है लेकिन यहाँ पर हमने big size में bullet लगाया है इसके साथ साथ अभी आपको orbitizen सिखाने वाला हुम है यहाँ पर symbol पर click कीजिए अगर आपको चाहिए एक full और यहाँ पर हमने flower लिया और यहाँ से कर दिया add और यहाँ पर okay करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर full भी add हो गया है अगर आप चाहते हैं यहाँ पर कोई नया तो आप फिर से define पर click कीजिए symbols पर click कीजिए और यहाँ से आप चाहते हैं चांद लगाना तो आप चांद भी लगा दीजिए यह देखिए दोस्तो चांद लग चुका है चांद और तारा हमने लगा दिया है अब हम चलते हैं और next की तरफ अगर आप चाहते हैं ओम बन कर आए तब आप यहाँ पर इसको भी add कर सकते हैं तो दोस्तो आप लोग समझ गए होंगे कि नए नए तरीके के bullets और points और numbers आप कैसे add कर सकते हैं अपने documents में अपने paper में तो आप लोग इसका use जरूर कीजिएगा उम्मिद करता हूँ ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी और आपके समझ में आया होगा तो जब तक दीजिए हमें अजासत मिलते हैं हम जल्द ही next वीडियो में